Hello friends, Sleepy Classes में आपका स्वागत है। आज फ्यू मिनट सीरीज के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं Fundamental Rights के ऊपर लगने वाले कुछ रिस्ट्रिक्शंस के बारे में। हम Fundamental Rights तो पढ़ते हैं कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट नंबर 3 में आर्टिकल 12 से लेके 35 तक Fundamental Rights दिए हुए हैं और हम हमारे लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सभी Fundamental Rights को याद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। लेकिन कई बार हम रिस्ट्रिक्शंस जो लगती हैं Fundamental Rights के ऊपर उनको भूल जाते हैं। हर एक फंडामेंटल राइट की एक खास बात यह है कि ये एब्सोल्यूट नहीं होते। एब्सोल्यूट मतलब कि ये किस, इनका कोई कॉन्टेक्स्ट होता है, इनकी कोई लिमिटेशन होती है। अगर हम हर किसी तरीके के फंडामेंटल राइट को एब्सोल्यूट तरीके से प्रोवाइड करना शुरू कर दे तो आपस में एक राइट दूसरे राइट के खिलाफ चला जाएगा, या लोगों के पास अगर एक ही पर्टिकुलर राइट है, मान लीजिए right to freedom of speech है, तो मेरी right to freedom of speech and expression दूसरे की right to freedom of speech and expression को वायलेट कर सकती है। इस वजह से एब्सोल्यूट नहीं होते हैं Fundamental Rights कभी भी। हम देखने वाले हैं खास तौर पे आज आर्टिकल 19 के ऊपर जो रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाती है उनके बारे में। और ये मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि कुछ मिनटों में ही मैं आपको ये समझाने की कोशिश करूंगा कि 19 के अंदर जो 6 तरीके की हमारे पास फ्रीडम्स होती हैं, आज़ादियां होती हैं, उनके ऊपर किस तरीके का रिस्ट्रिक्शन लगाया जा सकता है। हम कुछ कोर्ट की जजमेंट्स के बारे में भी देखेंगे जिनके द्वारा कुछ चेंजेस लाए गए इन रिस्ट्रिक्शंस के अंदर। तो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपको बता दूं कि Sleepy Classes का ऑफलाइन बैच ऑनगोइंग है जिसमें अभी भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप 94,900 में ये बैच ज्वाइन करते हैं तो आपको बहुत सारी डिटेल्ड चीज़ें जो यहाँ पे प्रोवाइड की जाएंगी, जिसमें मेंस के 100 क्वेश्चंस भी रहेंगे, रेगुलर क्विजिंग भी होगी, प्रीलिम्स के क्वेश्चन हर क्लास के बाद मिलेंगे। तो ये बड़ा ही यूनिक किस्म का जो थो-, थोड़ा सा जो प्रोग्राम है वो डिज़ाइन किया गया है और बोनस कंटेंट भी आपको यहाँ मिलने वाला है। If because of any reason आप ऑफलाइन क्लासेस हमारे यहाँ पे मोहाली में नहीं ज्वाइन कर सकते हैं तो आप ऑनलाइन कंटेंट भी इसको कंज्यूम कर सकते हैं, जिसमें आपको वही सब चीज़ें ऑनलाइन पोर्टल पे मिल जाएंगी, जिसके साथ साथ आपको बोनस कंटेंट भी मिलेगा। तो कोई फ़र्क नहीं है, सिर्फ फिजिकल प्रेजेंस का फ़र्क है, लेकिन वो बहुत बड़ा फ़र्क हो सकता है आपकी प्रिपरेशन के अंदर। चलिए स्टार्ट करते हैं डिस्कशन। Fundamental Rights हम जानते हैं कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर पार्ट 3 में गारंटी किए गए हैं और आर्टिकल 19 जो है वो 6 तरीके की फ्रीडम्स हमको प्रोवाइड करता है। पहले ये 7 तरीके की फ्रीडम्स होती थी, तो A B C D E F G ऐसे 7 सब क्लॉजेज होते थे आर्टिकल 19 के। उसमें से जो एफ होता था वो होता था राइट टू प्रॉपर्टी, ठीक है। But we all know and must know that this right to property was removed from the fundamental rights when in 1978, how? By the 44th Constitutional Amendment Act.
और इस फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के साथ दोस्तों इस आर्टिकल को डाल दिया गया कॉन्स्टिट्यूशन के एक दूसरे पार्ट में, जिस आर्टिकल का नाम है थ्री हंड्रेड ए। तो Fundamental Rights की लिस्ट से निकल के ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स के अंदर चला गया। इसका मतलब ये होता है कि अगर आपका राइट टू प्रॉपर्टी वायलेट हो रहा है तो आप डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच नहीं कर पाएंगे, आपको नॉर्मल जुडिशियल प्रोसीडिंग्स के थ्रू, रेमेडीज के थ्रू जाना पड़ेगा। लेकिन अगर इन छह में से कोई भी आपका फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है तो आपको सुप्रीम कोर्ट के पास डायरेक्ट अप्रोच करने की इजाजत है। साथ ही साथ दोस्तों ये बात आपने याद रखनी है कि ये जो आर्टिकल नाइनटीन है ये सिटीजन्स ओनली है। सिटीजन्स ओनली का मतलब ये होता है कि ये सिर्फ भारत के नागरिकों के ऊपर अप्लाई होता है। अगर कोई नॉन सिटीजन है तो उसको ये फ्रीडम्स, ये आज़ादियां नहीं प्रोवाइड की गई हैं। आर्टिकल नाइनटीन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है कॉन्स्टिट्यूशन का। इनफैक्ट आर्टिकल फोर्टीन, नाइनटीन और ट्वेंटी वन को होली ट्रिनिटी माना जाता है कि इन तीन आर्टिकल्स को तो टच भी करना बहुत बड़ी बात है और ये सबसे, ये आधारशिला है, बेसिस है हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल, अ, डेमोक्रेसी का। अब नाइनटीन ए से लेके जी तक ये जो छह फ्रीडम्स है कौन कौन सी हम सब जानते हैं। Speech and expression, assemble peaceably without arms, form association और union, move freely throughout the territory of India, reside and settle in any part of territory of India, and finally practice any profession or carry out any occupation, trade or business. तो छह तरीके की जो हमारे पास आज़ादी है बड़ी आसानी से आपने याद रखनी है। इसमें कोई भी आपको डाउट नहीं होना चाहिए कि ये पर्टिकुलर चीज़ आर्टिकल नाइनटीन में आती है नहीं आती है। देखिए बेयर मिनिमम है ये तो आपको याद रखना, ठीक है। चलिए अब हम डिस्कस करते हैं जो हमारा टॉपिक है कि रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस का क्या खेल है ये। What is reasonable restrictions? Reasonable restrictions article nineteen के कॉन्टेक्स्ट में बात होती है। उसका कारण ये है कि ये जितनी भी आज़ादियां आपको दी गई हैं आर्टिकल नाइनटीन ए से लेके वन ए से लेके वन जी तक, नाइनटीन के ही दो से लेके छह जो क्लॉज हैं टू थ्री फोर फाइव सिक्स, इन क्लॉजेस के अंदर बताया गया है कि ये सारे के सारे जो आपके प्रावधान हैं आज़ादी के वो किसी ना किसी रिस्ट्रिक्शंस के दायरे के अंदर आते हैं। मतलब आप इन्हें क्लेम नहीं कर सकते अगर जो रिस्ट्रिक्शंस हमने लिखी हुई हैं उसके हिसाब से कानून इनको रोक भी देता है। Even if the law stops you from all these freedoms but and that law lies within the reasonable restriction, अगर वो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगा रहा है तो इसका मतलब उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता अंडर आर्टिकल थर्टी टू कि आप जाओ और जुडिशियल रिव्यू करवा के उसको राइट को अप्लाई करवा दो।
ठीक है, तो इसका मतलब ये है, ये प्रिंसिपल क्या है? ये प्रिंसिपल ये कहता है कि one can not take away someone else's rights while exercising their rights. अपने अधिकारों को इस्तेमाल करते हुए ऐसा ना हो कि आप दूसरों के अधिकारों के ऊपर ट्रैम्पल ऑन कर जाओ। इस चीज को इंश्योर करने के लिए ये लॉजिक रखा गया है कि आपके अधिकारों के ऊपर कुछ ना कुछ रिस्ट्रिक्शन लगनी चाहिए, और इसके कुछ हिस्टोरिकल एंटीसीडेंट भी हम पढ़ेंगे। अब जितने भी मैंने फ्रीडम्स बताई उनकी अलग-अलग टाइप की रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस उनके ऊपर लगाई गई है। तो ये कुछ इस तरह के इस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन में दिया गया है that if in on any of these grounds, हम किसकी बात कर रहे हैं? पहले आर्टिकल 19(1A की बात कर रहे हैं। 19(1A क्या है? Freedom of speech and expression. अगर आपकी अभिव्यक्ति की आज़ादी के ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन लगाई जाती है किसी कानून के द्वारा और इनमें से कोई भी कारण है उस रिस्ट्रिक्शन का, if any of these is the reason of that restriction, then you can not claim that my fundamental right is being restricted और वायलेटेड। तब आप ये क्लेम नहीं कर सकते हो। और ये आपने याद रखने हैं दोस्तों, 19(1A की जो रिस्ट्रिक्शन है 8, वो आपने याद रखनी है। मैं आपको उसको डिटेल में भी आगे समझाने वाला हूं। सबसे पहली रिस्ट्रिक्शन है कि आपकी, आपके ऊपर भारत की सॉवरेंटी और इंटेग्रिटी ऑफ इंडिया के खिलाफ अपनी स्पीच एंड एक्सप्रेशन देने के लिए कानून रोक लगा सकता है, कानून आपको स्टॉप कर सकता है। And this reasonable restriction was added by the 16th Constitutional Amendment Act of 1963 in the wake of India China war, जो इससे पहले हुआ था। मगर, अ, मतलब ये कि अगर आप अपनी स्पीच से, अपने लेख से, अपने चित्र से, किसी भी तरीके की अभिव्यक्ति से अगर आप भारत की सॉवरेंटी, संप्रभुता और अखंडता, इंटेग्रिटी के खिलाफ बात करते हो तो आपके ऊपर लीगल प्रोसीडिंग्स की जा सकती हैं और आपका ये फंडामेंटल राइट बिल्कुल भी नहीं है। दोनों चीजें हैं। Again, security of the state. If we talk about the security of the state, if your speech is threatening the security of the state, entire government, तब भी ऐसा हो सकता है। If your speech is disturbing the friendly relation with foreign countries, इनको स्टार मार्क लगा दो क्योंकि इनके बारे में आगे पढ़ेंगे। If your speech is disturbing the public order, ये इन्हीं को स्टार मार्क लगवा रहा हूं, क्यों लगवा रहा हूं आगे देखेंगे, ठीक है। If your speech is making someone to do an offence, किसी को इंसाइट कर रहे हो आप कोई ऑफेंस करने के लिए, स्पीच में इसलिए बोल रहा हूं, स्पीच का मतलब ये नहीं है कि मैंने स्टेज पे खड़े होके बोलना है, किसी भी तरीके की अभिव्यक्ति हो सकती है। न्यूज़पेपर में आर्टिकल लिखा है, यूट्यूब पे वीडियो डाला है, ठीक है, किसी तरीके की किताब लिखी है, मूवी बनाई है, भाई सब कुछ आता है स्पीच के अंदर। तो अगर आप ये स्टार मार्क्ड वाले देख लो, friendly relations with foreign countries, public order और इंसाइटमेंट ऑफेंस करते हो अपनी स्पीच से, अपनी अभिव्यक्ति से, अपने एक्सप्रेशन से, देन दैट मीन्स कि आप क्या करने वाले हो, आप अपने फंडामेंटल राइट को गिव अप कर चुके हो। उसी वक्त आपका फंडामेंटल राइट नहीं रहता है। Then if your expression is against decency and morality, this is also there. IPC का धारा दो सौ बयानवे से लेके दो सौ चौरानवे, टू नाइंटी टू से लेके two ninety four, it defines decency and morality also. हम आगे देखेंगे, मैं आपको डेफिनेशन भी दिखाऊंगा। आपने देखा होगा रिसेंटली रणवीर सिंह बॉलीवुड के एक्टर हैं, उन्होंने एक बहुत ही भव्य सा फोटोशूट किया और उस फोटोशूट के बाद उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई। वो कौन सी एफआईआर थी? उनको तो अभिव्यक्ति की आज़ादी होनी चाहिए, freedom of speech and expression, लेकिन आर्टिकल 293 के अंडर, आईपीसी के आर्टिकल 293 के अंडर उनके अगेंस्ट कंप्लेंट हुई और उनको पुलिस के सामने पेश भी होना पड़ा। तो कहने का मतलब कि काफ़ी रिस्ट्रिक्शंस हैं आपकी इस freedom of speech and expression पे। Contempt of court, contempt of court is of two types, civil contempt and criminal contempt. 1971 का कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट, इसका सेक्शन 2 डिफाइन करता है what is civil contempt, what is criminal contempt. And if your speech और expression is doing any of the above, अगर आप जजमेंट के बारे में क्रिटिसाइज करते करते जज को ही क्रिटिसाइज करने लग जाओ और ये कहने लग जाओ कि इनकी डिग्निटी नहीं है, इनकी पोजीशन नहीं है यहाँ पे जजमेंट देने की, या इस किसी तरीके की आप ऐसी बात कर दो जिससे जो डिग्निटी है उस हाउस, उस पोस्ट की, वो अफेक्ट हो जाती है, स्कैंडलाइज्ड हो जाती है, ये शब्द यूज किया गया है, तो आप freedom of speech and expression के एम्बिट से बाहर चले जाओगे और in fact contempt of court act के अंदर आपको सजा भी हो सकती है। Defamation, section 499 of IPC, IPC का सेक्शन 499 कहता है कि डेफेमेशन यानी कि आपकी स्पीच अगर किसी की पब्लिक इमेज को खराब करती है और पता चलता है कि आपने किसी तरीके से उस, उस इसी पर्पस से वो स्पीच दी थी, इसी पर्पस से वो आर्टिकल लिखा था, तो वो आपसे कॉम्पनसेशन मान सकता है। He or she can ask compensation from you in, uh, in lieu of your defamation, defamating speech. तो वहां पे भी आपकी freedom of speech and expression जो है रिस्ट्रिक्ट हो गई। तो कितने ही आठ तरीके की रिस्ट्रिक्शंस लगाई हुई है आपके ऊपर। ये आठ की आठ आपने याद रखनी है दोस्तों, क्योंकि प्रीलिम्स के अंदर काम आएगी, मेंस के अंदर काम आएगी, एनालिसिस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर काम आएगी।
दोस्तों अगर मैं बात करूं कि किस तरीके से हम ऐसे इश्यूज को, ऐसे टॉपिक्स को डील करते हैं अपनी टेस्ट सीरीज के अंदर, तो हमारा जो प्रीलिम्स का टेस्ट सीरीज का प्रोग्राम है उसका पॉलिटी का जो टेस्ट है उसमें इस तरीके का क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि in the context of Indian constitution which of the following statement would you accept as most appropriate definition of reasonable restriction. जो मैं आज आपको बता रहा हूं उससे रिलेटेड एक सवाल इसके अंदर है जिसके अंदर आप ये बताएंगे कि रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन क्या होता है। दोस्तों इनमें से क्या आंसर होगा, ए बी सी डी, आप बताओ। जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया है उसमें से आपको बताना है what is the definition, just tell me the answer. और दोस्तों इसी के साथ साथ मैं आपको बताऊं कि हमारे Prelims 2023 के लिए दो प्रोग्राम्स आपके सामने हैं। एक प्रोग्राम है केवल mentorship program. Some of the candidates they are bit confused in their journey of UPSC civil services preparation. उनको कई बार अपने पर्सनल मैटर्स से, से भी डील करना पड़ता है, बैलेंस करना पड़ता है जॉब को, प्रिपरेशन को, पर्सनल इश्यूज को, और कई सारे डाउट्स होते हैं मन में, कौन से सोर्सेज से पढ़े, क्या सोर्स बेटर है, किस तरीके से आंसर राइटिंग करनी चाहिए। इसके लिए उनको गाइडेंस की ज़रूरत होती है, मेंटोरशिप की ज़रूरत होती है। तो उसी मेंटोरशिप को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। एक है एकेडमिक मेंटोरशिप जो आपके एकेडमिक्स के लिए आपका शेड्यूल बना के देगा और आपको कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी, आपके एकेडमिक डाउट सॉल्व करेगा। और दूसरा है स्ट्रेटेजिक मेंटोरशिप जो आपको मिलती है हमारे साथ एसोसिएटेड यूपीएससी क्वालिफाइड कैंडिडेट्स की तरफ से, and that is for the performance enhancement. और ये दोनों मेंटोरशिप आपको मिलेंगी, ये अलग अलग नहीं है, इनको हमने अलग अलग कैटेगराइज किया है, बट एक ही प्रोग्राम के अंदर आपको ये मेंटोरशिप मिलेगी सिर्फ 40549 में। और अगर आप इसे अवेल करना चाहते हैं तो आप चेकआउट के टाइम पे Prelims 2023 ये कोड इस्तेमाल करें। अगर आपने मेंटोरशिप और टेस्ट सीरीज प्रोग्राम में एनरोल करना है जिसमें ऐसे कई सारे क्वेश्चंस जो हम डिस्कस किया मैंने वहां पे डिस्कस किए जाएंगे, ये तो बेसिक लेवल था, इसके आगे और भी एडवांस लेवल के टेस्ट होने वाले हैं जिसमें 30 टेस्ट हैं, 12 फंडामेंटल लेवल, 9 एडवांस लेवल और 9 full length test level, and 30 test are a lot अगर आप उसको कंटिन्यूअसली मॉनिटर कर रहे हो, इवैल्यूएट कर रहे हो। ये सारा का सारा प्रोग्राम भी आपको अवेलेबल हो जाएगा जस्ट इन 6749। तो आपके पास ये ऑप्शन है कि काफ़ी रीजनेबल रेट्स में आप ये मेंटोरशिप प्लस टेस्ट सीरीज का प्रोग्राम एनरोल करा सकते हो। चलिए हम रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस की बात कर रहे थे, तो reasonable restrictions freedom of speech and expression पे तो हमने देख लिया, वो 8 याद कर लिया आपने, याद करनी है। Reasonable restriction on freedom of assembly, second article, कि आप असेंबल हो सकते हो, एकजुट एक एकजुट हो सकते हो, पीसफुली, लेकिन अगर आपकी असेंबली भारत की सॉवरेंटी इंटेग्रिटी को अफेक्ट करती है या पब्लिक ऑर्डर को अफेक्ट करती है। पब्लिक ऑर्डर का मतलब क्या होता है कि लोकल कंडीशंस का जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है उसको अफेक्ट करती है, तो वो अलाउ नहीं की जाएगी। तो हम देखते हैं सेक्शन 144 वन ऑफ आईपीसी, सेक्शन 144 ऑफ सीआरपीसी, ये लगा के कई बार आपकी असेंबली को रोका जाता है। फॉर्म एसोसिएशन, एसोसिएशन फॉर्म करने के लिए भी आपको मन-, कोई मनाही नहीं है, अनटिल अनलेस आपकी association sovereignty integrity of India को अफेक्ट ना करे, है ना। टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, सेपरेटिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बना दी मैंने और मैंने कहा मेरा फंडामेंटल राइट है, ऐसा नहीं हो सकता। पब्लिक ऑर्डर जो हमने ऊपर डिस्कस किया, एंड मोरालिटी, ठीक है। सो ऐसी कोई आप इस तरीके की ऑर्गेनाइजेशन नहीं बना सकते हो। तो मोरालिटी के बारे में हम देखें तो definition in the IPC section 292 says that it is lascivious. Lascivious मतलब ओवर्टली सेक्सुअल चीज, ओवर्टली सेक्सुअल चीज अगर है, ऑब्सेनिटी के अंदर आती है वो, और वो डिसेंसी और मोरालिटी के दायरे से बाहर चली जाती है, सिर्फ और सिर्फ वो सेक्सुअल इंटरेस्ट डिपिक्ट करने के लिए बनाई गई हो, ठीक है। जिस, जिस, जिस चीज से बंदे का माइंड करप्ट हो, है ना, बड़ी ब्रॉड सी डेफिनेशन है, कई डिबेट हो सकती है इसके ऊपर कि क्या चीज ऑब्सेनिटी के अंदर आती है क्या नहीं आती है, लेकिन अब बना हुआ है लॉ तो फिर उसको सम-, समझना तो हमारे लिए जरूरी है। तो इस तरीके से अगर वायलेट होता है तो डिसेंसी मोरालिटी वायलेट होती है। कमिंग बैक टू और क्या डिफरेंस और क्या रिस्ट्रिक्शन है, फिर हमारा चौथा आता है, अ, article, uh, sorry fourth and fifth part comes कि freedom of movement and residence, इसके ऊपर भी रिस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती है। कैसे? In the interest of general public. Covid में हमने देखा restrictions were there from moving from one place to another. हम फंडामेंटल राइट वायलेट होते हुए ऐसे तो नहीं गए सुप्रीम कोर्ट के पास कि जी हमारा फंडामेंटल राइट वायलेट हो गया, लॉकडाउन लग गया। नहीं जा, जाते भी तो नहीं जा सकते थे, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगी है उसके ऊपर। शेड्यूल्ड ट्राइब्स को प्रोटेक्ट करने का इंटरेस्ट, बिल्कुल आप मूवमेंट और रेजिडेंस रिस्ट्रिक्ट करते हो ट्राइबल एरियाज के अंदर। हम देखते हैं इनर लाइन परमिट सिस्टम होता है, ठीक है, नागालैंड में है, मणिपुर के अंदर भी है, अरुणाचल प्रदेश के अंदर भी है। Then we see scheduled areas, tribal areas, six schedule के अंदर, तो वहां पे भी कुछ लैंड से रिलेटेड, रेजिडेंस से रिलेटेड लॉज वहां की ऑटोनॉमस काउंसिल्स बना सकती हैं। And finally reasonable restrictions occupation के ऊपर, उसके ऊपर भी आपको ऑक्यूपेशन करने दिया जाएगा, लेकिन वो अगर इंटरेस्ट ऑफ जनरल पब्लिक के खिलाफ हो, है ना। मैं ड्रग्स का ट्रेड कर रहा हूं, ड्रग्स स्मगलर हूं मैं, मेरी ऑक्यूपेशन है भाई, मैं पैसे कमा रहा हूं, मेरा फंडामेंटल राइट है, आपने बोला कोई भी ऑक्यूपेशन कर सकते हो, नहीं ना, ऐसा नहीं हो सकता। तो इंटरेस्ट ऑफ जनरल पब्लिक ध्यान में देखना है।
मेरे पास एम, एम, एम बी ए की डिग्री है और मैं ओपन हार्ट सर्जरी कंडक्ट करना चाहता हूं, क्या कर सकता हूं? क्या ये कह सकता हूं मेरा फंडामेंटल राइट है? नहीं है ना, सेंस नहीं बनती। तो उसके लिए रिस्ट्रिक्शन लगाई गई कि I can make a law relating to professional technical qualifications for profession. And इस पे भी स्टार लगा दो भाई, इस पे भी स्टार लगा रहा हूं, क्यों? क्योंकि ये स्टे एक और रिस्ट्रिक्शन है, carrying on by the state और by corporation controlled by state of any trade और बिजनेस और इंडस्ट्री। कहने का मतलब कि अगर मैं कहूं कि एटॉमिक मिनरल्स की माइनिंग सिर्फ स्टेट कर सकता है, यानी गवर्नमेंट कर सकती है, प्राइवेट कंपनी नहीं कर सकती है, तब आप ये नहीं कहोगे कि मेरा फंडामेंटल राइट वायलेट हो गया, मैं तो एटॉमिक मिनरल्स की माइनिंग करना चाहता था। ऐसा क्यों? क्योंकि ये थ्री लिख दिया मैंने, I can have the restriction on freedom of occupation, जिसके जरिए मैं कोई भी सेक्टर अपने कंट्रोल में लेके आ सकता हूं as a government. And this star वाले जितने भी मैंने आपको लिखवाए हैं, these restrictions were added in the constitution by the first constitutional amendment act of 1951। 1951 के पहले कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के जरिए ये ऐड किए गए थे। और उसका कारण था सुप्रीम कोर्ट ने 1950 के अंदर fundamental rights of freedom of speech and expression को काफी हाई पेडेस्टल पे रख दिया था, जबकि सरकार चाहती थी कि इसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाएं। रोमेश थापर केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि freedom of speech and expression यानी freedom of press is very very important. और रोमेश थापर साहब की कहानी कुछ इस तरीके से है कि बॉम्बे के अंदर वो एक जर्नल चलाते थे और जर्नल के अंदर वो जवाहरलाल नेहरू जी और उनकी कांग्रेस सरकार का क्रिटिसिज्म कर रहे थे काफ़ी चीज़ों की वजह से। वेस्ट बंगाल के अंदर माइग्रेशन हो रही थी काफ़ी ज़्यादा, फॉरेन पॉलिसी पे उनके सवाल उठाए जा रहे थे। तो जब इस तरीके के सवाल उठाए जा रहे थे, government wanted to restrict the circulation of his newspaper, of his journal, and यही मद्रास सरकार ने किया, रिस्ट्रिक्ट कर दिया उनकी एंट्री जर्नल के लिए। अब इन्होंने सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच किया ये कहते हुए कि मेरा फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है, मैं जो अखबार में अभिव्यक्ति स्पीच देना चाहता हूं वो लोगों तक पहुंचाने से रोकी जा रही है। और सुप्रीम कोर्ट ने कहा साफ साफ कि जी हाँ, आपका यहाँ पे जो है जब तक सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट नहीं अफेक्ट होती तब तक सिर्फ यही एक्सेप्शन होता था, सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट। जब तक सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट नहीं अफेक्ट होती तब तक आपके अखबार को चलने दिया जाना चाहिए। तो पब्लिक ऑर्डर तब नहीं होता था एक्सेप्शंस के अंदर, लेकिन फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बाद वो ऐड किया गया रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस के तौर पे। तो फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में 1951 में ये कहा गया कि three more grounds of restriction will be there on freedom of speech. Number one, अगर तुम पब्लिक ऑर्डर वायलेट करते हो, वो इसीलिए क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को निगेट करना था। Second, friendly relations with foreign states.
इसको वाइल इसको अगर आप डिस्टर्ब करने की कोशिश करते हो तब भी आपके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाई जाएगी। And incitement to an offence, तो ये वाले जो स्टार मैंने मार्क किए हुए थे उनको ऐड करने वाला संवैधानिक संशोधन यानी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कौन सा था? 1951 का first constitutional amendment act. And another star mark जो मैंने आपको बताया था कि गवर्नमेंट कोई भी बिजनेस चाहे तो कर सकती है, that was also added by the first constitutional amendment act of 1951। तो दोस्तों यही आपको समझना है यहाँ पे। अब किसी भी रिस्ट्रिक्शन की रीजनेबलनेस कैसे टेस्ट करनी है, इसके लिए भी सुप्रीम कोर्ट ने छह पॉइंट बताए थे, फटाफट मैं आपको बता देता हूं। सुप्रीम कोर्ट ने सबसे पहले कहा कि reasonableness of restriction means proper balancing. Proper balancing मतलब मैं ऐसा नहीं कर सकता, कोई ऐसा कानून नहीं बना सकता जो सारे अखबार बैन कर दे, that is not balancing, test of proportionality. हाँ, मैं किसी एक पर्टिकुलर आर्टिकल की सर्कुलेशन को रोकने के लिए रिक्वेस्ट जरूर कर सकता हूं, लेकिन अगर मैं पूरे अखबार को बैन लगा दूं, न्यूज़पेपर के ऊपर बैन लगा दूं for saying something that is against the government, that will not be proportional. तो प्रोपोर्शनैलिटी चेक करनी है। दूसरा, सब्सटैंटिव और प्रोसीजरल प्रोपोर्शनैलिटी रीजनेबलनेस चेक करनी है। मतलब जिस कानून से मैं आपकी freedom of speech and expression को रिस्ट्रिक्ट कर रहा हूं, उस कानून का सब्सटेंस भी चेक करना है और उस कानून को कैसे अप्लाई किया जा रहा है ये भी चेक करना है। ऐसे नहीं होना चाहिए जैसे सेक्शन 66 ए ऑफ IT act में होता था कि पुलिस जो है अपने आप से ही सो अपने आप से सोशल मीडिया पोस्ट देखती थी और खुद ही आपके अगेंस्ट कंप्लेंट करके उस आपको 66 ए के अंडर जेल में भर देती थी, अगर ऐसा लगता था कि आप कोई पब्लिक डिसऑर्डर क्रिएट कर रहे हो। और सेक्शन 66 ए को श्रेया सिंघल केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने अनकॉन्स्टिट्यूशनल ठहरा दिया था। इसका मतलब आपका procedure of the law should also be reasonable. तीसरा, ऑब्जेक्टिव होना चाहिए आपका सोचना, मतलब जिसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाई जा रही है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं सोचना, आपने सोचना है एक ऑब्जेक्टिव ऑब्जर्वर की तरफ से कि हाँ, क्या तुम्हारी स्पीच के ऊपर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगनी चाहिए या नहीं लगनी चाहिए। मेरे तरफ से सोचोगे तो मेरे को तो हमेशा ही लगेगा कि मुझे कुछ भी बोलने दिया जाए, ठीक है। चौथा, fourth thing, reasonable of restriction and not law. मतलब एक बहुत बड़ा कानून है, उसके अंदर एक पर्टिकुलर क्लॉज में रिस्ट्रिक्शन लगी हुई है, तो आप बस उसी की रीजनेबलनेस चेक करोगे, पूरे कानून को चेक नहीं करोगे। पांचवा, रीजनेबलनेस एंड डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स। अगर आप Fundamental Rights के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा रहे हो और उसके थ्रू आप directive principles of state policy को अप्लाई कर रहे हो, तो ऐसा हो सकता है कि वो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन मानी जाए, उस रिस्ट्रिक्शन को रीजनेबल माना जाए। एंड फाइनली कोर्ट ने यह कह दिया कि मैं ही डिसाइड करूंगा कि क्या रीजनेबल है और क्या नहीं। The court said I will be the one who will decide what is reasonable and what is not reasonable. तो ये टेस्ट होता है रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन का। तो I hope आपको काफ़ी कुछ जानकारी यहाँ मिली होगी और ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिए, बने रहिए और काफ़ी जानकारी आपको आगे भी मिलती रहेगी। Thank you.